Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार, आप सबका स्वागत है। New Year पर चित्रकला प्रतियोगिता में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाली तीन छात्राओं को पुलिस ने गुरुवार को एक दिन के लिए Kotwal बनने का गिफ्ट दिया। इस दौरान छात्राओं ने शहर का दौरा किया और Kotwal के काम के तरीके को समझा। इस अनोखे पुरस्कार से छात्राएं काफी खुश नजर आईं। एक दिन की पुलिस अधिकारी बनने के बाद शहर कोतवाली की प्रभारी बनी क्लास आठवीं की छात्रा Anu Singh ने कहा, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। पहले पुलिस के बारे में अक्सर सुनते थे कि पुलिस ये नहीं करती, वो नहीं करती, लेकिन अब मालूम हुआ कि पुलिस को कितना काम करना पड़ता है। बहुत सारे लोग सड़क पर गलत काम करते हैं, ऐसे लोगों से पहले बात करूंगी, फिर कड़ी कार्रवाई करूंगी, महिलाओं की सेफ्टी पर काम करूंगी। वहीं क्लास सातवीं की छात्रा वैभवी गुप्ता ने कहा, महिलाओं की सुरक्षा को लेकर काम करेंगे, आम जनता को जागरूक करना आवश्यक है। बहुत से लोग सड़क पर बिना लाइसेंस और हेलमेट के चलते हैं, उन्हें ट्रैफिक रूल्स के बारे में समझाना होगा। पुलिस काफी कोशिश करती है कि लोग सुधरें, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मार पिटाई के बाद भी नहीं सुधरते हैं। ऐसे लोगों पर एक्शन लेंगे। एस पी आशीष तिवारी ने बताया, पुलिस लाइन में New Year के मौके पर मिर्जापुर के विभिन्न स्कूलों के बच्चों के बीच चित्रकला प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था। पुलिस को जनता से जोड़ने और अपराधियों पर अंकुश लगाने के लिए प्रेरित करने के लिए विजेताओं की घोषणा करने के साथ ही उन्हें पुरस्कार के तौर पर कोतवाली में एक दिन का एस ओ बनाया गया। शहर कोतवाली की कमान लायंस स्कूल की कक्षा आठ की छात्रा Anu Singh को सौंपा गया। वहीं लायंस स्कूल में सातवीं की छात्रा वैभवी को कटरा कोतवाली और सेठ द्वारका प्रसाद बजाज एजुकेशन सेंटर की छात्रा ईश्वरी सिंघल को देहात कोतवाली का प्रभारी बनाया गया था। बता दें, कोतवाली प्रभारी खुद चालक बने थे, जो सम्मान के साथ इन छात्राओं को कोतवाली लेकर पहुंचे।